बात कर्नाटक की चुनाव की और कर्नाटक में हिंदुत्व की राजनीति की। मैं हूं Shakil Bagmare. क्या नया भारत बनाया जा रहा है? हमें फिर से क्या डराया जा रहा है? ये हिंदू हैं, ये मुस्लिम हैं, ये सिख हैं, ये ईसाई हैं, क्यों फिर से बताया जा रहा है? क्या इससे ही इनकी राजनीति चलती है? वोट मिलते हैं और कुर्सी मिलती है। क्यों जो कल तक टोपी पहनकर मुसलमानों के साथ बैठा करते थे, मुस्लिम ईदों में शरबत बांटा करते थे, ईद की नमाज पढ़ा करते थे, क्यों वो अचानक से मुस्लिम विरोधी हो गए? ऐसा क्या हुआ है इस देश के नेताओं को? जब कांग्रेस या जेडीएस या अन्य किसी भी पार्टी में रहते हैं तो टीपू की पगड़ी सर पर डाल लेते हैं, टीपू के गुण गा लेते हैं। जब बीजेपी में आते हैं तो उसी टीपू को दुश्मन कहने लगते हैं। क्या ऐसे ही नेता हमें चाहिए जो पल पल अपना चेहरा बदलते रहते हैं? इसी मार्च के अंत में कर्नाटक के चुनाव की घोषणा होगी, मगर घोषणा तब होगी जब हमारे प्रधानमंत्री अपनी यात्रा कर्नाटक में करके निकल जाएंगे। तब इलेक्शन कमीशन जो किसी के दबाव में काम नहीं करता, वो मोदी जी का दौरा जो 25 को हो रहा है उसके फौरन बाद 26 या 27 मार्च को चुनावी तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा, क्योंकि हमारे क्योंकि हमारा इलेक्शन कमीशन वो सरकार के दबाव में काम थोड़े ही करता है। बस 25 तारीख को प्रधानमंत्री कर्नाटका आएंगे और कर्नाटक के लिए खास पैकेजों का ऐलान कर सके, कई कामों का उद्घाटन कर, कर सकें और कर्नाटक की जनता को लुभा सकें। मोदी जी जाते ही चुनावी तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा, इंतजार कीजिए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि प्रधानमंत्री मोदी जी का सिर्फ दो महीने में ये सातवां दौरा है कर्नाटक का। प्रधानमंत्री आने से पहले ही 23 मार्च और 24 मार्च को देश के होम मिनिस्टर अमित शाह भी कर्नाटका दौरे के लिए आ रहे हैं। इससे पहले बीजेपी अध्यक्ष नड्डा जी भी कर्नाटक के दौरे पर रहेंगे। इनके सबके साथ आसाम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा को चुनावी प्रचार में उतार दिया गया है, जिन्होंने कहा कि कांग्रेस आज की नई मुगल है। मुगलों ने देश को कमजोर किया। आसाम में हमने 600 मदरसों को बंद किया है और मदरसे नहीं होना चाहिए। बांग्लादेश के घुसपैठी नहीं आने देंगे। जब इस तरह के भाषण राज्यों के सीएम भी आकर देने लगेंगे तो नतीजा यही निकलता है, कर्नाटका में शासन करने वाली बीजेपी सरकार अपने रिपोर्ट कार्ड पेश नहीं करना चाहती, अपने चुनावी अपना चुनाव हिंदू मुसलमानों के नाम पर करना चाहती है, जबकि सत्ता में बैठे पार्टियों को बताना चाहिए कि उसने अपने शासनकाल में क्या किया है और क्या क्या करना बाकी है। मगर इनके भाषणों से भाषणों में सिर्फ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम का कार्ड ही फेंका जा रहा है। वही पुराना खेल ही इस बार भी खेला जा रहा है, जबकि अपोजिशन पार्टी कांग्रेस ने तो अपना मैनिफेस्टो जनता के सामने पेश कर रही है, जो जनता के हित में दिखाई भी दे रहा है। अब बीजेपी के मैनिफेस्टो में अब बात उरी गौड़ा और नंजे गौड़ा भी आ गए हैं। ओल्ड मैसूर रीजन में आठ डिस्ट्रिक्ट हैं और इन आठ डिस्ट्रिक्ट में पचपन सीटें हैं और पिछले 2018 के चुनाव में बीजेपी को नौ सीटें मिली थी। तो इस बार इन्होंने दो कैरेक्टर को जन्म दिया है, जिसका नाम है उरी गौड़ा और नंजे गौड़ा। बीजेपी और संघ के लोग जनता को ये विश्वास दिलाना चाहते हैं कि इन दोनों ने टीपू सुल्तान को जंग में मारा था, मगर ये एक बनाई हुई स्टोरी है, जबकि सबको पता है टीपू सुल्तान ब्रिटिश फौज के साथ लड़ते हुए मारे गए। इतिहासकार प्रोफेसर नंदराजे अरसे ने भी उरी गौड़ा और नंजे गौड़ा को गलत बताया और कहा कि इन्हें किसने पैदा किया और ये कहाँ से आए। अब आप ही सोचिए ये झूठ कौन फैला रहा है और उसकी क्या वजह है। मैं आपको बता दूं, old Mysore region Gowda community का स्ट्रॉन्ग गढ़ माना जाता है। उनके वोट हासिल करने के लिए इन दो कैरेक्टरों को प्रमोट किया जा रहा है, जबकि इन दोनों कैरेक्टर्स उरी गौड़ा और नंजे गौड़ा का इतिहास से कोई लेना देना ही नहीं है। कहीं पर भी बीजेपी नेताओं के जरिए जनता की मूलभूत सहूलतों पर कोई भाषण देखने को नहीं मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो हिंदू मुस्लिम, उरी गौड़ा, नंजे गौड़ा और लव जिहाद और अपने बच्चों को बचाना चाहते हो तो बीजेपी को वोट दो। यही नफरत की राजनीति चल रही है। अब तक तो यही बीजेपी का चुनावी मैनिफेस्टो बना हुआ है। बच्चों को बचाने के नाम पर वोट मांगा जा रहा है। अब समझना यह है कि किसके बच्चे खतरे में हैं और इनको कौन खतरे में डाल रहा है।
खुद के फायदे के लिए हिंदू मुस्लिम किया जाता है और जब दंगे होते हैं तो आप ही सोचिए किसके बच्चे खतरे में पड़ते हैं और कौन आरोपी बनता है। आम जनता जिसे हिंदू मुस्लिम से कुछ लेना देना ही नहीं है, उस जनता को तो अपने बच्चों की अच्छी शिक्षा, अच्छे इलाज, अच्छी नौकरियां, हर वो मूलभूत सहूलतें चाहिए जो एक इंसान को जीने के लिए होती है, ना कि इन नफरती नेताओं के भाषणों से भड़क कर मरने के लिए। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि कर्नाटका चुनावी जंग की शुरुआत फिर से हिंदू मुसलमान के नाम पर हो गई है। विकास का नाम कहीं नहीं दिखाई देता। इसीलिए अपने कल को एक बेहतर कल बनाने के लिए होश से काम लीजिए, बेहोशी में नहीं। और देखते रहिए आपका अपना हक की आवाज़।